मुखी मंत्री रुपेश बागेल द्वारा गुरुवार को काकेर में 36 गड़ के पहले स्वामी आत्मानन इंग्लिश मेडियम आदर्श महा विद्यारे का वर्चुवल लोकारपन किया गया मुखी मंत्री ने कायकराम को सम्मुषित करते हुए कहा कि 36 गड़ के गरीब से गरीब परिवार के चात्रों को भी उत्कुरष्ट सिक्षा दिलाने के लिए हमने वर्च दोचार बीस में स्वामी आत्मानन उत्कुरष्ट विद्याले के शुरुवात की ये योजना प्रदेश में काफी लोग प्रिय हुई स्कुलों के साथ साथ हमने स्वामी आत्मानन अंग्रेजी माध्याम कॉलेजों की भी शुरुवात करने का फैसला लिया है इस साल दस कॉलेज खोलने का लक्ष रखा है इनहीं में से एक कॉलेज का लुकारपन काकिर में किया गया स्वामी आत्मानन अंग्रेजी माध्यम आदस्ट महाविध्याले का विद्वत उद्गाटन आपके करकमलो द्वारा होने जा रहा है सर इस अवसर पर सभी अतितियों का हार्दी का बिननने सर जैसे कि आपको ग्यात है सर पिछले एक साल में कांकिर ने शिक्षा के खेत्र में नहीं सोपान गड़े हैं सर आ स्कूली शिक्षा में जहां एक और यहीं पचातर बच्चों ने कॉलिफाई किया वहीं नीट परिक्षा में 82 बच्चों ने प्रवीष परिक्षा कॉलिफाई की ती इसके अतरिक सर राश्य परिवाद गोज परिक्षा में 135 बच्चों ने चाट्रवित्ती के लिए क्वालिफाई किया और जो यह नमोदा है सर उसके लिए गवर्मेंट स्कूल के बच्चों को विशिष ट्रेनिक रह गई थी तो वहाँ के 80 सीटों में से 67 सीटे जो है गवर्मेंट स्कूल के बच्चों को मिली इसी प्रकार गस्वी में 91.47 परसंट रहा और बारवी में 90.32 जो पूरे कांकेर जिले की इतिहास का सरवाधिक रिजल्ट है अभी अभी सर जो शासन की योजना है सुगर सब्सक्राइक कांकीर में उधाय से आग्राय करूंगी कि वे इस अफसर पर कुछ शब्क है सर नमस्कार आज हमारे लिए काकेर वासियों के लिए गवरों का विशय है कि हमारे काकेर जिले को अंग्रेजी मीडियम स्वामी आत्मनन इंग्लिस मीडियम कॉलेज आप सवगात की रूप में दे रहे हैं इस अफसर पर हमारे लगबग तीनों विरायक साथ में हैं साती साथ हमारे जिसने वरिष्ट देता हैं सारे लोग यहां पर उपस्तित हैं कलेक्टर साब पूरे हैं और बड़ी संख्या में हमारे बच्चे जो हैं आपको देखने के लिए आप से सुनने की लिए आप उपस्तित हैं और जैसा आपका एक सपना है सर हम सब का सपना है कि हमारे बच्चे समार्ट हो समार्ट क्लास में बेठें और वो बड़े-बड़े पदों पे जाए, 36 का नाम रोसंकरे, इसी के गड़ी में जो आपने सोगात दिया है, उसके लिए मैं सारे हमारे काकेरवाशियों की ओर से आपको बहुत बदाई देता हूँ, आपके पास समय का अभाव है, इसको देखते वे मैं बहुत जादा बात नहीं करूँगा, किन्तो ये जो आपने पहल किया है सर, इससे बच्चे बड़े प्रभव हैं और आज हमारे पास हाल की कमी है, और आपने जैसा हमको एक आडिटोरियम भी दिया है, उसके लिए अलग से एक बाद हम लोग फिर से आप से जुड़ेंगे, तो नमस्ते सर, मैं आपके दोरा और जब जी, मेरा नाम शालिनी हो रही है, मैं गॉर्मेंट हाई से केंडरी स्कूल कोरर से पढ़ी हूँ, आपके दोरा और जीला प्रस्टाशन के दोरा चलाएगा, हमर लक्ष होजी में मैं पढ़ाई की हूँ, और मुझे गर्वे कि मैं अप पहली इंजिनियर बनने जा रही हूँ, आपके सर्योग से, आएंटी सर, खुब बजाई साल में, खुब तरक्की करो, खुब आशिर्वाद, सभी को नमस्कार, जय जोहर, और कारकाम में उपस्तित, संसदी सची भाई सिसुपासोरी जी, छेत्र विदायक, आदर्ने भाई अनुपनाग जी, बहांस वाहित्री मनोज मंडावी जी, प्रिमती सरोष ठाकूर जी, खेमरायन बजबल्ला जी, नरेश ठाकूर जी, रोमनाज जैन जी, नरोत्तम पडूती जी, बिरेश ठाकूर जी, बैज दिलीब खटवाने जी, नरेन ज्यादाव जी, और कलेक्टर में और एसपी साहब सभी उपस्थित हमारे चात्र चात्रा हैं और जिनको रोजगार मिला वो सब युआ सांथी गण, उपस्थित, दियों, सज्जनों, युआ सांथियों और पतकार बित्रों. आज हमारे लिए बहुत खुशी की बात है कि काकेर में स्वामी आत्मनन सास की अंग्रेजी माध्यम आदर्स महाविद्यालाय ततर नरहर पूर में स्वामी आत्मनन सास की अंग्रेजी माध्यम विद्यालाय के अत्रित कक्ष का लोकारपन किया जा रहा है. पूरे प्रदेश में सासके अंग्रेजी माध्यम का महावित द्यालाय कांकेर में खुला इसके लिए सभी कांकेर वास्यों को बहुत-बहुत बधाए जिला प्रसासन के भी बहुत बधाए आपने बाजी मार ले पूरे हम तो दस कालेज खोल रहे थे तो पहला कालेज तांकेर में खुला जब से बैसी सुपाल स्वामिय आत्मना नंगरेजी स्कूल में इनको पढ़ाने का उसर मिलेगा तो सतत प्रक्रिया एक योजना बड़ंग से हमने इस काम की सुरुवात की है जो आने वाले समय में हमारे बच्चों का भोईस निधारित करेगा मैं सभी बच्चों को बढ़ाई देता हूँ साथ ही ये भी कहना चाहता हूँ कि अभी साड़े चार सालों में करीब सत्तेश अजार सिक्षकों की भरतिया हमने निकाली है पहले 14,500 और इसमें से 10,834 सिक्षकों ने इसकुल में निक्ति दी जा चुकी है 12,000 सिक्षकों के 12,489 सिक्षकों के भरतिया निकली है जो प्रक्रिया दिन है लगातार चलता है और बस्तर में हमारा प्यास यही है कि बच्चों को जादा जादा पढ़ने विधायकों को भी बहुत बढ़ाए अर जिला प्रसासन पुलिस प्रसासन को भी बहुत बढ़ाए असुप्रामना देते वे हरेली अब नजदीक है 17 तारीक हरेली ततिहार उसके अगरे बढ़ाए सुप्रामना साथ ही 36 गड़िया उलम्पिक के भी सुरुवात हम लोग करना है तो उसके भी तैयारी हम लोग सुरू कर दें अब चूंकि बरसाथ तो पहले तो डरा दिया था लेकिन बाद में गिरात परियात बरसाथ हो चुकी है पसल बुआए और नरसरी देने थरहा देने का काम भी अभ तो सभी किसान भाईयों को भी मैं बदाई देते हुए